अब हम करेंगे Question No. 10 में हमें shown below is the table with the cosecant. Cosecant का मतलब बच्चा कोसेक होता है, याद रखना, एंड सेकेंट सेक। जो cosecant है उस कोसेक की फुल फॉर्म है और सेकेंट सेक की फुल फॉर्म है। Of different angle is given, ठीक है। और हमें क्या करना है, what are the value of P and Q respectively. इसमें दो वेरिएबल है, एक P और एक Q। इस दो वेरिएबल्स की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो ध्यान से समझना बच्चा, सबसे पहले cosecant यानी cosec थीटा P है, तो इधर थीटा की जगह हम अगर ये वाले फर्स्ट कॉलम में देखें तो थीटा की जगह 35 लेंगे, यानी कि cosec 35 डिग्री होगा, ओके। और वो किसके इक्वल हो जाएगा, P के। Cosec 35 is equal to P, ठीक है बच्चा। अब नेक्स्ट देखो, sec 90 minus theta, sec 90 minus theta is equal to क्या होगा, 1.7। और थीटा की जगह अगेन 35 लेना, क्योंकि फर्स्ट कॉलम में थीटा कितना है 35, यानी कि sec 90 minus 35 is equal to 1.7। अब कुछ कॉम्प्लीमेंट्री angles का रिलेशन होता है between the ratios of the trigonometry. वैसे तो बच्चा ये सिलेबस से रिलेटेड पोर्शन है, लेकिन ये क्वेश्चन इसमें दे दिया है, हो सकता है आपके एग्जाम में ना आए, फिर भी आप एक बार इसको समझ लो बच्चा। अब sec 90 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, ये आप याद रख लेना, फॉर सेफर साइड आप इसको याद रख लो। Sec 90 माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, cosec थीटा के। तो हम यहाँ पर sec 90 माइनस 30 की जगह cosec 35 लिख सकते हैं इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, क्योंकि sec 90 minus theta is equal to cosec theta होता है, क्योंकि sec और cosec एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, याद रखना। ऐसे साइन और cos भी एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है और tan और cot भी एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री है, ऐसे आप याद रख सकते हो। तो sin 90 माइनस 35 की जगह हमने cosec 35 लिख दिया इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग, इज इक्वल टू 1.7। अब बच्चा इसे इक्वेशन 1 मान लो और इसे इक्वेशन 2 मान लो, इन दोनों को कंपेयर करो तो cosec cosec सेम है, 35 डिग्री 35 डिग्री सेम है, P की जगह क्या आ रहा है 1.7, तो P की वैल्यू हमारी 1.7 आ गई। अब हमें Q की वैल्यू निकालनी है। Q की वैल्यू निकालने के लिए हम सेकंड कॉलम पे ध्यान देंगे। इसमें cosec theta is equal to 1.1 है और थीटा की जगह हमें क्या लेना है 65 डिग्री, यानी कि cosec 65 degree is equal to 1.1 हो जाएगा, ठीक है बच्चा। और इसके बाद sec 90 minus theta is equal to Q है, sec 90 minus theta is equal to Q है। तो अब थीटा की जगह अगेन मैंने अभी आपको बताया 65 है, इधर कॉलम सेकंड कॉलम में 65 डिग्री है, थीटा की वैल्यू 90 माइनस 65 डिग्री इक्वल टू Q हो जाएगा। अब नेक्स्ट, अब इधर sec 90 माइनस 65 क्या होगा बच्चा, sec 90 माइनस 65 यानी कि sec 90 माइनस थीटा cosec थीटा होता है, तो sec 90 माइनस 65 की जगह हम cosec 65 डिग्री लिख सकते हैं, इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, Q हो जाएगा। अभी cosec 65 degree cosec 65 degree direct cut गया। अब Q की जगह आपको क्या दिख रहा है 1.1, so Q is equal to 1.1, so value of P is 1.7 and value of Q is 1.1, so option C is our answer.